नमस्कार, मैं हूं PawanTyagi. गुजरात में भारतीय जनता पार्टी ने इतिहास रचा है और वो इतिहास है एमसीडी को लेकर। 10 साल बाद भारतीय जनता पार्टी का नगर निकाय पर कब्जा हुआ है और गुजरात में तो 90% नगर निकाय की सीटें जो हैं उस पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा है। लेकिन गांधीनगर में जो भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में भी सीटें BJP के पास नहीं आई थी, अब उस पर भी भारतीय जनता पार्टी का कब्जा हो चुका है और 44 में से 40 सीट जीतकर भारतीय जनता पार्टी ने Congress के गढ़ में एक तरफ सेंध लगाई है, दूसरी तरफ एक रिकॉर्ड बनाया है और Congress को बिल्कुल हाशिए पे ला दिया है। जी हां, आपको बताएं, 44 में से 40 सीट BJP को मिली है। वहीं Congress जो पूरे देश से अब सिमटती जा रही है, वो अपनी परंपरागत सीट पे ओनली 3 पार्षद ऐसे हैं जो उसके पार्षद जीत पाए हैं। वहीं जो दम भर रही थी आम आदमी पार्टी के गुजरात में हम अपनी सरकार बनाएंगे और भारतीय जनता पार्टी से लोग नाराज हैं, अरविंद केजरीवाल जी वहां जो है अपना दाव आजमाने की कोशिश कर रहे थे, अब उनको भी ये पता लग गया मात्र एक एमसीडी की सीट जीत पाए हैं तो एमएलए बनाना उनके लिए दूर की कौड़ी साबित होगा। और यहां तक भी है कि अगर वो लोकसभा के चुनाव या राज्यसभा के चुनाव में हाथ आजमाते हैं, सॉरी विधानसभा और लोकसभा में हाथ आजमाते हैं, तो आम आदमी पार्टी की तो जमानत भी जब्त होगी। और ये दिखाया है वाकई में गुजरात का जो एक रोल मॉडल है वो है Modi जी। और Modi जी ने वहां जो सीएम रहते हुए काम किए हैं, उस काम में उन्होंने जो आज केंद्र में नारा हमें सुनाई दे रहा है कि केंद्र सरकार का, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, ये Modi जी ने सीएम रहते किया। और सीएम रहते हुए गांधीनगर जैसी सीट में जहां मुस्लिम, अ, बहुसंख्यक मुस्लिम जो है, जहां एक बहुत बड़ी वोट की संख्या है उनकी, वहां पर आपको बताएं उस मुसलमान वर्ग के जो उद्योग धंधे हैं उनमें मदद की है। और वो आज नहीं, जब ये सीएम थे तब के टाइम से उनके लिए जो विकास के काम किए हैं सीएम रहते हुए। और इसलिए आपको बताएं, एक उदाहरण देता हूं मैं आपको कि एक उद्योग है जिसमें ज्यादातर मुस्लिम वर्ग के लोग हैं, वो है पतंग बनाने का। अब जब वहां ये Modi जी जो है सीएम बने थे, उसके पहले परंपरागत रूप से हमने भी बचपन में देखा है क्या करते हैं, बांस को चक्कू से लेके छीलना है, फिर उसकी खपच्ची लेनी है, फिर वो एक पेपर होता है, उस पेपर को जो है कटिंग करना है, ये सारा काम हाथ से कागजों से होता था। बड़े पैमाने पर गुजरात में पतंग त्योहारों पर मन चलाई जाती है, उड़ाई जाती है।
और उसके लिए यहाँ चाहे वो सूरत हो चाहे गांधीनगर हो, यहाँ बड़ी संख्या में पतंग बनाने वाले लोग, मुस्लिम वर्ग के लोग इसकी तैयारी करते हैं। लेकिन Modi जी जब सरकार में आए तो उन्होंने देखा कि दुनिया के चीन है या एक दो देश हो रहे हैं जहां मशीन से ये पतंग बनती है, और इसलिए टेक्नोलॉजी को लाना, मशीन लाना, ये गरीब आदमी के बस का नहीं है। तो सरकार की तरफ से समिति बनाकर उनको उद्योग धंधे का मान्यता देकर उनके लिए मशीन उपलब्ध कराई, उसके लिए लोन उपलब्ध कराया और सरकार की तरफ से मदद दी गई, जिसके कारण आज आप देखेंगे यदि गुजरात में तो Modi जी के कार्यकाल से ही जब वो सीएम थे तब से वहां मशीन से पतंग बनाना शुरू हुआ और इससे जो मुस्लिम वर्ग है उनका लाभ हुआ। Modi जी की जो छवि कांग्रेसी पेश करना चाहते हैं, वो दुनिया में बदनाम करना चाहते हैं, कट्टर हिंदुत्व आरएसएस का है और ये तो जी खाली हिंदू हिंदू राष्ट्र बनाने वाला आदमी है, इस तरह की छवि को लेकर प्रस्तुत करके Modi जी को बदनाम करने की कोशिश कांग्रेसियों ने की। यहां तक कि अमेरिका की यात्रा में जिस तरह से अड़चन डाली, कई सांसदों ने पत्र लिखे, आज वो सब मुंह छुपाते घूम रहे हैं क्योंकि आज Modi जी को दुनिया के अनेक देश अपने यहां इनवाइट करने में गर्व महसूस करते हैं। लेकिन कांग्रेसी अभी भी सुधरे नहीं है। और अभी भी आप देखिए गोधरा कांड को लेकर अभी भी सुप्रीम कोर्ट में कपिल सिब्बल वो तारीख पे तारीख वाली बात चल रही है। अभी भी वो गोधरा को ये सोचते हैं कि गोधरा कांड में मुसलमानों के पक्ष में अपने को खड़ा दिखाकर मुस्लिम वर्ग की वोट ले लेंगे और इसलिए उस केस को अभी भी वो शांत होने देना नहीं चाहते। दंगा कब हुआ? 28 फरवरी 2002 को। और ये दंगा कहां से शुरू हुआ? गोधरा में कार सेवकों की हत्या को लेकर, जिसमें पाकिस्तानी एंगल आया, जिसमें आतंकवादी एंगल आया और उनसठ कार सेवकों को डब्बे के अंदर रेल के उनको पेट्रोल डालकर जला दिया गया। उसके प्रतिक्रिया में जो हुआ उसमें वो कहते हैं Modi जी ने कराया, Modi जी इसके लिए दोषी हैं, Modi जी ने पुलिसकर्मियों को आदेश दिए था। और Congress ने उस दिन से लेके आज तक इस देश में जो किया है, सत्तर साल में यही किया है कि यहां देश में दंगे भड़काओ, लोगों को भड़काओ, देश में आग लगाओ और लोगों को बांटो। आज उत्तर प्रदेश का लखीमपुर खीरी कांड है, प्रियंका गांधी घटना की रात में एडवांस तैयारी करके वहां पहुंच गई और उसको यह था कि वहां जाकर स्टेटमेंट देना है और जो अपने को पंडित बता रही थी उनके फेवर में ना बोल के वो उन खालिस्तानी झंडे लेकर बैठने वाले और आपको बताएं खालिस्तानी टी शर्ट पहने हुए उनके फेवर में खड़ी होने के लिए वहां गई हुई है, उनके पेट में दर्द इसलिए। तो क्या Congress अभी फिर से एक बार इस देश में फूट डालो राज करो नीति के तहत फिर से दंगे कराने का एक प्रयोग शुरू करना चाहती है? और इसलिए आप देखें गांधीनगर में जो क्लीन स्वीप हुई है, ये 10 साल बाद भारतीय जनता पार्टी को हासिल ये सत्ता हुई है एमसीडी की। और इसके पीछे आपको बताएं दो कारण माने जा रहे हैं।
और ये देखना था कि ये पहला चुनाव ऐसा था कि नया पार्टी अध्यक्ष और नया सीएम गुजरात का था, जिसमें आपको बताएं प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल और वो जो वहां के मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल, ये दोनों नए थे और इनके लिए ये चुनाव एक चुनौती था कि कहीं पहली बार ये चुनाव हो रहा है इन दोनों के तत्वाधान में, इनकी देखरेख में, और अगर इसमें भारतीय जनता पार्टी की परफॉर्मेंस कम रहती है, जो कि 10 साल का रिकॉर्ड टूटा है आप देखिए, तो इसमें दोनों नेताओं का कद बढ़ा है निश्चित रूप से। ये अब भाजपा गुजरात इकाई और देश ने ये देखा है कि भारतीय जनता पार्टी ने जिन दो नेताओं के ऊपर जिम्मेदारी गुजरात की दी, उनके नेतृत्व में निश्चित रूप से वहां किसी दूसरे की दाल गलनी नहीं है। जो रिजल्ट यहां आप गांधीनगर के देख रहे हैं, ये गांधीनगर वो सीट है जहां Congress का कब्जा था, ज्यादातर टाइम Congress का कब्जा रहा है। और अगर ऐसे में एमसीडी में 44 से 40 सीट भारतीय जनता पार्टी ले आती है तो बाकी गुजरात के एरिया में कोई ये उम्मीद कर रहा हो, चाहे वो आपिया हो चाहे Congress, कि हमारे को कुछ सीटें मिल जाएंगी, तो ये एक मुंगेरी लाल का सपना ही साबित होगा, खामोखा अपनी बेइज्जती कराना होगा। गुजरात की जनता ने दिखा दिया कि Modi जी जब किसी मंच पर जाते हैं या Amit Shah किसी मंच पर जाते हैं तो वो मेरा गुजरात, मेरे गुजराती, पहले तो यही बोलते थे। अभी वो Modi जी पीएम हो गए हैं तो बेशक वो अब कहने लगे हैं कि मेरे सवा सौ करोड़ भारतवासी, लेकिन पहले गुजरात को आगे रखते थे और इसको जीत को लेकर उन्होंने गुजरात की जनता का धन्यवाद भी दिया है। और Amit Shah और Modi जी ये दो चेहरे ऐसे हैं जो कम से कम गुजरात के वासियों के ऊपर इतना भरोसा तो कर ही सकते हैं कि गुजरात की जनता राजनीति को अच्छे से समझती है और किसी के फ्री के चक्कर में आने वाली नहीं है। उनको विकास पसंद है, उनको वहां लॉ एंड ऑर्डर पसंद है, उनको वहां स्वच्छता पसंद है। और इसलिए देखें हम गुजरात का गोमती रिवर फ्रंट, गुजरात का जो वहां विकास है, जो सड़कें हैं, जो इंडस्ट्रियल एरिया हैं और जो लॉ एंड ऑर्डर है, वो ऐसा है कि रात के 2 बजे भी लड़कियां अकेली, महिलाएं गहने पहने हुए बाकायदा पूरी सुरक्षित बाजार से अपने घर तक आ जा सकती हैं बेरोक टोक। ये जो कल्चर शुरू हुआ ये Modi जी की देन है। और भारतीय जनता पार्टी की सरकारों ने जिस तरह से वहां राज करते हुए लोगों को सुविधाएं दी हैं, मेरे एक रिश्तेदार हैं और वो धुर कांग्रेसी, वो वहां एक इंडस्ट्री के अंदर काम करने गए तो उन्होंने बताया कि जिस तरह से अन्य राज्यों में हम देखते हैं कि फैक्ट्री लगाना एक बहुत टेढ़ी खीर है, अधिकारी चक्कर ही कटाते रहते हैं, कहते हैं वहां तो जाते ही पहले जब हम बैठे और हमने सरकारी ऑफिस में जाके ये बताया कि हम यहाँ फैक्ट्री लगाना चाहते हैं, तो उसके बाद तुरंत पहले अधिकारी ने वहां पानी मंगाया, फिर चाय मंगाई और उसके बाद फॉर्म फिल किया और कहते हैं कोई प्रॉब्लम तो होना दूर, खुद अधिकारी फोन करके कहते हैं भाई कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई आपको प्रॉब्लम तो नहीं है। ऐसा पहली बार देखने में आया कि नहीं तो अधिकारी रिश्वत के चक्कर में इधर से इधर फाइल घुमाते रहते हैं, बरसों अनुमति मिलती नहीं है। लेकिन गुजरात में ऐसा लगता है आने के बाद कि कहीं हम दूसरी दुनिया में हैं। और ये जो गुजरात का मॉडल है, इसी मॉडल को Modi जी पूरे देश में लागू कर रहे हैं। आज की डेट में चाहे एलईडी बल्बों का काम हो, चाहे लोगों को आवास बनाकर देने की बात हो, चाहे स्वास्थ्य की बात हो, हम देख रहे हैं कि Modi जी का जो ध्यान है वो अंत्योदय, वो जो दीनदयाल उपाध्याय जी की लाइन है उसको लेकर चल रहे हैं, उसका ध्यान है। और इसीलिए गुजरात का मॉडल आज पूरे देश में भाजपा लागू कर रही है, Modi सरकार लागू कर रही है। निश्चित रूप से ये जो गांधीनगर सीट पे, निश्चित रूप से गांधीनगर में जो भाजपा की जीत है, एक तरह से ये Modi जी की जीत है, क्योंकि Modi जी की जो नीतियां पूरे देश में लागू हैं उसके कारण ही धुर विरोधी कांग्रेसी वो भी अब मूड उनका चेंज हो चुका है और वो अब भाजपा की तरफ आ चुके हैं। वरना आपको बताऊं, गांधीनगर में कभी भी इस तरह के रिजल्ट नहीं रहे भाजपा के पक्ष में कि 44 में से 40 सीट ले आए। ये बताया है गांधीनगर की जनता ने कि अब वहां के अल्पसंख्यक समुदाय भी Congress के कहने में, बहकाए में आने वाले नहीं है और आपियों के, आम आदमी पार्टी के फ्री के चक्कर में भी वहां की जनता फंसने वाली नहीं है। उनको विकास चाहिए, अच्छा शहर चाहिए, अच्छा माहौल चाहिए जो भाजपा दे रही है। वंदे मातरम।